Welcome back everyone, welcome to civil services study practice set number ये 96 है UPPSC RO/ARO के लिए, और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर और जीएस के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Playlist इसकी बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 96 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। इन सभी टेस्ट का पीडीएफ और फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। तो क्वेश्चन नंबर वन है, प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कई बार टेस्ट सीरीज में आपने देखा होगा इसको, बस अंतर यह है कि हर बार पूछने का तरीका बदल जाता है, ठीक है। और कई बार बताया जितने भी संगठन हैं उन सभी के सदस्य, जिसमें भारत है खासकर, उनके मेंबर को याद रखिएगा, ठीक है। जैसे कि सार्क हो गया, ब्रिक्स हो गया, जी सेवन हो गया, जी ट्वेंटी हो गया। जी सेवन में तो नहीं है लेकिन जी ट्वेंटी में। तो निम्नलिखित में से किस युग्म के सारे के सारे सदस्य जो हैं वो सार्क के सदस्य हैं? वही एलिमिनेशन मेथड अपनाएंगे। देखिए सार्क में चीन मेंबर नहीं है, चीन ब्रिक्स में मेंबर है लेकिन सार्क में मेंबर नहीं है चीन। म्यांमार जो है सार्क में मेंबर नहीं है और इंडोनेशिया सार्क में मेंबर नहीं है। तो भारत, बांग्लादेश, भूटान और पाकिस्तान, ये सारा का सारा जो डी वाला ऑप्शन हो जाएगा, ये सभी हैं, तो डी है इसका आंसर। देखिए सार्क का फुल फॉर्म है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, यानी the South Asian Association for Regional Cooperation. इसकी स्थापना हुई थी 8 दिसंबर 1985 को बांग्लादेश के ढाका में, ठीक है, इतना याद रखना है। और सार्क चार्टर पर हस्ताक्षर के साथ की गई थी। और दक्षिण एशिया में क्षेत्रीय सहयोग का विचार सबसे पहले नवंबर 1980 में सामने आया था, ठीक है। सात संस्थापक देशों कौन कौन है वो? भारत, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका के विदेश सचिवों के परामर्श के बाद जो है इनकी पहली मुलाकात कहाँ हुई थी? 1981 में कोलंबिया में हुई थी। अफ़गानिस्तान भी इसका मेंबर। अफ़गानिस्तान की बात करें तो अफ़गानिस्तान वर्ष 2005 में जो इसका तेरहवां वार्षिक शिखर सम्मेलन था उसमें जो है शामिल हुआ था और सबसे नया सदस्य बना था। सार्क का जो मुख्यालय है और सचिवालय है वो नेपाल के काठमांडू में स्थित है। इतनी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। टाइफाइड निम्नलिखित में से किसके कारण होने वाला रोग है? जनरल साइंस का प्रश्न है। टाइफाइड होता है साल्मोनेला टाइफी से और जो कि एक बैक्टीरिया है यानी जीवाणु है, बी है इसका आंसर। देखिए टाइफाइड बुखार जो है एक जानलेवा संक्रमण है जो साल्मोनेला एंटेरिका सेरोवा टाइफी, आमतौर पर इसको साल्मोनेला टाइफी के रूप में जाना जाता है, जो कि एक बैक्टीरिया बैक्टीरिया के द्वारा होता है, जीवाणु के द्वारा। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन मलेरिया के लिए संचरण संचारण कारक है? कौन फैलाता है मलेरिया? मादा एनाफ्लीज, नर एनाफ्लीज, क्यूलेक्स मच्छर, एंडीज। एंडीज से डेंगू होता है, इसको याद याद रखिएगा, अभी पूछा था, इसी साल पूछा था यूपीपीसीएस में। और मलेरिया होता है मादा एनाफ्लीज से, बी ए है इसका आंसर।
देखिए, मलेरिया एक मच्छर जनित रोग है, ठीक है, जो कि प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण होता है और इस परजीवी का संचरण जो है वो संक्रमित मादा एनाफ्लीज यानी फीमेल एनाफ्लीज के काटने से होता है। तो ए करेक्ट है, ठीक है। एनाफ्लीज से होगा मलेरिया और एंडीज से होगा डेंगू। क्वेश्चन नंबर फोर पर अजय एच वन एन वन विषाणु प्राय समाचारों में देखा जाता है और ये किस बीमारी से संबंधित है ये? एक है ये एच वन एन वन और एक है एच फाइव एन वन। तो जो एच फाइव एन वन है वो बर्ड फ्लू है और ये जो एच वन एन वन है वो स्वाइन फ्लू है। तो डी है इसका आंसर। डेंगू जो है इंडीज़ के काटने से होता है। तो H one N one virus जो है स्वाइन फ्लू से संबंधित है और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इसे वर्ष 2009 में एच वन एन वन के कारण होने वाले फ्लू को वैश्विक महामारी घोषित किया था। और स्वाइन फ्लू के लक्षणों में बुखार, खांसी, गले में खराश, ठंड लगना, कमजोरी और शरीर में दर्द जो है शामिल है। तो डी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर अजय करंट अफेयर्स का प्रश्न है ये। स्वमते पावो, जिन्हें हाल ही में चिकित्सा के क्षेत्र में या इसको मेडिसिन कह लो या फिजियोलॉजी कह लो, वर्ष दो हज़ार बाईस का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। आपको बताना है कि किस देश के अनुवांशिक विद हैं वो, जापान के, चीन के, स्वीडन या स्विट्जरलैंड। स्वमते पावो स्वीडिश हैं ये, ठीक है, स्वीडन के हैं, सी है इसका आंसर। देखिए, हाल ही में विलुप्त होमिनिन और मानव विकास के जीनोम के क्षेत्र में शोध करने के लिए स्वीडिश अनुवांशिकविद स्वमते पावो को फिजियोलॉजी या चिकित्सा या मेडिसिन के लिए जो है वर्ष 2022 का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। इंटरनेशनल एनिमेशन डे हर साल कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है 28 अक्टूबर को। देखिए, प्रत्येक वर्ष विश्व स्तर पर 28 अक्टूबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस, इंटरनेशनल एनिमेशन डे। और यह दिवस जो है एनिमेशन की कला का उत्सव मनाने एवं एनिमेटेड फिल्मों सहित कलाकारों को, वैज्ञानिकों को और टेक्नीशियनों के एनिमेटेड आर्ट को पहचान प्रदान करने के लिए मनाया जाता है। वर्ष 2002 में अंतर्राष्ट्रीय एनिमेटेड फिल्म एसोसिएशन, जो यूनेस्को का सदस्य है, इसके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस की घोषणा की गई थी। किसके द्वारा? वर्ष 2002 में अंतर्राष्ट्रीय एनिमेटेड फिल्म एसोसिएशन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर सेवन है, federation international of football association या फीफा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। देखिए, पहला कथन है, फीफा एक गैर लाभकारी संगठन है जिसके सदस्यों की वर्तमान में संख्या 211 है और इसकी स्थापना वर्ष 1904 में हुई थी। कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है? फीफा बिल्कुल एक गैर लाभकारी संगठन है जिसके वर्तमान में सदस्य हैं 211 और इसकी स्थापना 1904 में हुई थी। ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं और सी है इसका आंसर।
देखिए, फीफा एक गैर लाभकारी संगठन है जिसके सदस्यों की संख्या 211 है और इसकी स्थापना 1904 में France, Germany, Belgium, Denmark, Netherland, Spain, Sweden और स्विट्जरलैंड के राष्ट्रीय संघों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा की निगरानी के लिए हुई थी और इसका मुख्यालय है ज्यूरिख में। अब है क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में सरस फूड फेस्टिवल 2022 का आयोजन भारत के किस शहर में किया गया? भारत की राजधानी में किया गया है, यानी नई दिल्ली में। तो हाल ही में स्वयं सहायता समूहों की महिलाओं के द्वारा तैयार किए गए पारंपरिक और घर में बने हस्तशिल्प, पेंटिंग, खिलौने आदि को बढ़ावा देने के लिए नई दिल्ली में सरस फूड फेस्टिवल 2022 का आयोजन किया गया। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। पूसा नरेंद्र काला नमक सोलह सौ अड़तीस और सोलह सौ बावन निम्नलिखित में से किस अनाज की उन्नत किस्में हैं? सरसों की, चना की, चावल या गेहूँ? काला नमक चावल, पूसा नरेंद्र काला नमक चावल सोलह सौ अड़तीस और सोलह सौ बावन। सी है इसका आंसर। देखिए, हाल ही में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने उत्तर प्रदेश में काला नमक चावल की दो नई बौनी किस्में पूसा नरेंद्र काला नमक सोलह सौ अड़तीस और पूसा नरेंद्र काला नमक सोलह सौ बावन का जो है सफलतापूर्वक परीक्षण किया, जो कि दोगुनी उपज देती है और यह पारंपरिक किस्म में कम उपज की समस्या का समाधान करेगी और इसे वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के तहत सिद्धार्थनगर के ओडीओपी उत्पाद के रूप में सम्मानित किया गया, जो उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में स्थित एक आकांक्षी जिला है। तो सी करेक्ट है ना, सी में है काला नमक चावल। ठीक है, सोलह सौ अड़तीस और सोलह सौ बावन पूसा नरेंद्र काला नमक। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में इनका महत्वपूर्ण योगदान था और इन्होंने राज सेन मॉडल प्रस्तुत किया था। एक सवाल बड़ा पूछा जाता है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी और द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो हैरोल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी प्रथम पंचवर्षीय योजना और दूसरी पंचवर्षीय योजना महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। और यहाँ अमर्त्य सेन के संबंध में दोनों के दोनों जो कथन है वो सत्य हैं, सी है इसका आंसर। देखिए, अमर्त्य सेन का जन्म जो है तीन नवंबर 1933 को कलकत्ता में हुआ था। वे एक महान अर्थशास्त्री और दार्शनिक हैं और द्वितीय पंचवर्षीय योजना में अमर्त्य सेन का महत्वपूर्ण योगदान रहा। अमर्त्य सेन ने महालनोबिस के द्विभागीय कमियों को दूर करने के लिए चार विभागों वाला एक वैज्ञानिक मॉडल प्रस्तुत किया, जिसे राज सेन मॉडल के नाम से जाना जाता है, और इस मॉडल को उन्होंने प्रोफेसर के एन राज के साथ मिलकर तैयार किया।
क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बयानवे, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ पचहत्तर या उन्नीस सौ चौंसठ? कब हुई थी राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना? 1992, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। देखिए, राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना जनवरी उन्नीस सौ बयानवे में एक वैधानिक निकाय के रूप में की गई और इस आयोग का गठन 31 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे को जयंती पटनायक की अध्यक्षता में किया गया था। और इस आयोग में एक अध्यक्ष, एक सदस्य सचिव और पाँच अन्य सदस्य होते हैं। और राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष को केंद्र सरकार द्वारा नामित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस वर्ष अर्ध न्यायिक स्वायत्त प्राधिकरण के रूप में भारतीय प्रेस परिषद की स्थापना हुई थी? कब हुई थी भारतीय प्रेस परिषद की स्थापना? 1966, 1966। देखिए, पहली बार वर्ष 1966 में भारतीय प्रेस परिषद अधिनियम 1965 के तहत पहले प्रेस आयोग की स्थापना पर, फिर से पढ़ देते हैं इसको। भारतीय भारतीय प्रेस परिषद। देखिए, भारतीय प्रेस परिषद पहली बार 1966 में भारतीय प्रेस परिषद अधिनियम 1965 के तहत पहले प्रेस आयोग की सिफारिशों पर स्थापित किया गया था। ठीक है, या की गई थी कर सकते हैं, जिसका दोहरा उद्देश्य क्या है? भारत में समाचार पत्रों और समाचार एजेंसियों के मानकों को बनाए रखने एवं इसमें सुधार करके प्रेस की स्वतंत्रता को संरक्षित करना। अर्धन्यायिक स्वायत्त प्राधिकरण के रूप में इसे 1979 में प्रेस परिषद अधिनियम 1978 के तहत फिर से स्थापित किया गया था। और भारतीय प्रेस परिषद या प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया बोलते हैं इसको इंग्लिश में, एकमात्र निकाय है जो प्रेस की स्वतंत्रता की रक्षा के अपने कर्तव्य में राज्य के उपकरणों पर भी अधिकार का प्रयोग करता है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में तोखू इमोंग वर्ड काउंट त्योहार किस राज्य में मनाया गया? नागालैंड में, अरुणाचल प्रदेश में, मेघालय में या उत्तराखंड में? तोखू इमोंग वर्ड काउंट ये नागालैंड में मनाया गया, ये है इसका आंसर। देखिए, अमूर फाल्कन, अमूर फाल्कन के अतिरिक्त पक्षियों की अन्य प्रजातियों को शामिल करने के लिए चार दिवसीय पहला प्रलेखन अभ्यास तोखू इमोंग बर्ड काउंट ये नागालैंड में आयोजित किया गया। और इस त्यौहार के लिए नागालैंड के बोखा जिले में प्रभुत्व रखने वाले नागा समुदाय लोथाओं की फसल कटाई के बाद का समय जो है वो निर्धारित किया गया है। और हर साल सात नवंबर को मनाया जाने वाला यह त्यौहार नौ दिनों तक चलता है।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर अजय, निम्नलिखित द्वीपों में से किस पर मोना लोआ ज्वालामुखी अवस्थित है? प्रश्न इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड ज्योग्राफी का सवाल है ये। मोना लोआ ज्वालामुखी हवाई द्वीप पर, सी है इसका आंसर। देखिए मोना लोआ दुनिया का सबसे बड़ा सील्ड ज्वालामुखी है, ठीक है, और मोना लोआ ज्वालामुखी हवाई द्वीप में अवस्थित है और ये दुनिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है, यानी एक्टिव वोल्केनो, एक्टिव वोल्केनो में से एक है ये। और मोना लोआ हवाई द्वीप समूह का सबसे दक्षिणी द्वीप है और मोना लोआ में आखिरी बार अड़तीस वर्ष पूर्व विस्फोट हुआ था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर अजय, हाल ही में राइजिंग सन वाटर फेस्ट 2022 का आयोजन किस राज्य में किया गया? राइजिंग सन वाटर फेस्ट 2022 का आयोजन किया गया है कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश इसका उत्तर नहीं है, गोवा इसका उत्तर नहीं है, इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर डी मेघालय। देखिए राइजिंग सन वाटर फेस्ट के उद्घाटन समारोह का आयोजन मेघालय के उमियम झील के प्राचीन एवं मनोरम परिवेश में किया गया। उमियम पर हम अभी हाल ही में चर्चा कर चुके हैं, ठीक है, कि उमियम झील कहाँ पर है, तो मेघालय में स्थित है और ये एक मानव निर्मित जलाशय है। गारो आदिवासी समुदाय के सदस्य the rising sun water fest 2022 के अवसर पर जो है बांग्ला नृत्य करते हैं और बांग्ला को फेस्टिवल ऑफ हंड्रेड ड्रम्स के रूप में भी जाना जाता है और इसे ड्रमों पर बजाए जाने वाले लोकगीतों तथा भैंस के सींगों से बनी आदिम बांसुरी की धुन पर जो है विभिन्न प्रकार के नृत्य के रूप में मनाया जाता है, विभिन्न प्रकार के नृत्यों के साथ मनाया जाता है। और यह त्यौहार सूर्य भगवान के सम्मान में मनाया जाता है तथा यह फसल कटाई के मौसम की समाप्ति का प्रतीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। बैंकों में गैर निष्पादनकारी परिसंपत्तियों में वृद्धि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा या से कारक उत्तरदायी है? चार कारक हैं यहाँ पर, जैसे कि विवादित अनुबंध, घरेलू मांग में कमी, वैश्विक मंदी, खराब ऋण मूल्यांकन। नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। बैंकों में गैर निष्पादनकारी परिसंपत्तियों यानी एनपीए में वृद्धि के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारक उत्तरदायी हैं? सभी कारक, ये सभी कारक उत्तरदायी हैं। Option number D one two three या उपरोक्त सभी इसका आंसर है। तो बैंकों में गैर निष्पादनकारी परिसंपत्ति यानी एनपीए में वृद्धि हेतु वैश्विक मंदी, ठीक है, वैश्विक मंदी, घरेलू मांग में कमी, नीति संबंधी गतिरोध, विवादित अनुबंध, सरकारी घाटा, खराब ऋण मूल्यांकन, कमजोर जोखिम प्रबंधन, पूर्ण ऋण यानी कोई इक्विटी नहीं इत्यादि ये सभी कारक जो हैं वो जिम्मेदार हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास परिसंघ की स्थापना यानी ट्राइफेड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ये यूपीपीसीएस में और आर ओ आर ओ में इस तरह के प्रश्न सीधे कर लेता है, सीधे सन पूछ लेगा। उन्नीस सौ छियासठ में, उन्नीस सौ सतहत्तर में, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ सत्तानवे। ट्राइफेड की स्थापना कब हुई थी? Nineteen eighty seven, option number C.
देखिए, भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास परिसंघ यानी ट्राइफेड की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सतासी में। यह राष्ट्रीय स्तर का एक शीर्ष संगठन है जो जनजाति कार्य मंत्रालय के प्रशासकीय नियंत्रण के अधीन काम करता है। और ट्राइफेड का मुख्यालय कहाँ पर है? दिल्ली में है। और इसके तेरह क्षेत्रीय कार्यालय हैं जो देश के विभिन्न स्थानों पर स्थित हैं। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर एटीन पर। हिस्ट्री का प्रश्न है यह, चंद्रगुप्त मौर्य के राजप्रसाद के संबंध में यह प्रसाद मानवकृत नहीं है वरन देवों द्वारा निर्मित है और प्रसाद के स्तंभ पत्थरों से बने हैं और उन पर अद्वितीय चित्र उभरे हैं। ये कथन किसका है? हुएनसांग का, फाह्यान का, मेगस्थनीज का या डायमेकस का? चंद्रगुप्त मौर्य के समय कौन? देखिए जो शासनकाल के समय आया था वही होगा। हुएनसांग हर्षवर्धन के समय आया था, इसको हटा दीजिए। फाहियान एक चीनी यात्री था, ठीक है, बी ही है इसका आंसर। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने पाटलिपुत्र में बहुत विशाल एवं भव्य राजप्रसाद का निर्माण कराया था और उसके राजमहलों के स्तंभों पर चित्रकला तथा मूर्तिकला का सुंदर प्रदर्शन किया गया और इसके सभा भवन में कई पाषाण खंभे तथा फर्श व छत काष्ठ के बने थे और सभा भवन की लंबाई 140 फुट और चौड़ाई थी 20 फुट और राजप्रसाद के भवन जो है बलुआ पत्थर से निर्मित थे तथा उन पर चमकदार पालिश की गई थी और चीनी यात्री फाह्यान के अनुसार यह प्रसाद मानवकृत नहीं है वरन देवों द्वारा निर्मित है और प्रसाद के स्तंभ पत्थरों से बने हैं और उन पर अद्वितीय चित्र उभरे हैं। तो इस तरह की एनसीईआरटी की लाइन उठा के सीधे एग्जाम में प्रश्न बन जाते हैं कि किसका कथन है, किसने कहा ये कथन। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कितने अधिकरण और प्रकरण हैं? ग्यारह अधिकरण, अठारह अधिकरण, सोलह अधिकरण, पंद्रह अधिकरण, एक सौ सत्तर प्रकरण, दो सौ दस प्रकरण, एक सौ नब्बे प्रकरण या एक सौ अस्सी प्रकरण। प्रश्न अगर ऐसे पूछे अर्थशास्त्र के रचनाकार कौन है तो कौटिल्य हैं। कौटिल्य या चाणक्य या विष्णुगुप्त, ये तीन व्यक्ति, तीन नाम एक ही व्यक्ति के हैं। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में 115 अधिकरण और 180 हैं प्रकरण। देखिए कौटिल्य के अर्थशास्त्र में 15 अधिकरण हैं और 180 प्रकरण हैं। प्रथम अधिकरण राजस्व संबंधी विवरण देता है, द्वितीय अधिकरण नागरिक प्रशासन के बारे में जानकारी, तीसरा और चौथा अधिकरण दीवानी फौजदारी एवं व्यक्तिगत कानून के बारे में, पंचम जो अधिकरण है वो सम्राट के सभासदों और अनुचरों के कर्तव्य एवं दायित्व के बारे में, और नौ अंतिम नौ अधिकरण जो हैं वो राजा की विदेश नीति और सैनिक अभियान आदि विभिन्न विषयों से संबंधित है। अंतिम प्रश्न है, यूपीपीसीएस ने किया है सवाल, ये यूपीएससी ने ही पूछ चुकी है। संस्कृत के तीन नाटक ग्रंथ प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागानंद के रचयिता कौन थे? इसमें द्वंद्व बाणभट्ट और हर्षवर्धन में रहता है।
ये तीनों जो नाटक हैं वो हैं हर्षवर्धन के, ठीक है। देखिए, प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद के रचयिता वर्धन वंश के सम्राट हर्षवर्धन थे। और प्रियदर्शिका में वत्सराज उदयन एवं प्रियदर्शिका की प्रणय कथा है और नागानंद बौद्ध धर्म से प्रभावित रचना है। तो विकल्प सी है इसका आंसर। तो ट्वेंटी प्रश्न थे इसमें करंट अफेयर्स और जीएस के, इन सभी की प्रैक्टिस आप कर लीजिएगा। इनका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो आप, एक पीडीएफ में जो है हंड्रेड क्वेश्चन है, ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप पेड टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए। धन्यवाद।